और उत्तरकाशी के भटवाड़ी में सेलकू मेले की शुरुआत हो चुकी है। ऊंचे बुग्यालों से लाए गए ब्रह्मकमल समेत दूसरी प्रजाति के फूल फलों को आराध्य देवता समेश्वर को अर्पित किया जाता है। ग्रामीणों में इस मेले को लेकर बहुत उत्साह रहता है।
पहाड़ के पारंपरिक नृत्य पर झूम रहे ग्रामीणों की ये तस्वीरें उत्तरकाशी की हैं, जहां सेलकू मेले के दौरान ग्रामीण कुछ इस तरह से झूमते नजर आए। ग्रामीणों के साथ पूर्व विधायक विजयपाल सजवाण भी सोमेश्वर देवता की आराधना कर रहे हैं। उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में घास के हरे मैदानों यानी बुग्यालों में उगने वाले फूल बारिश खत्म होने के बाद सूखने लगते हैं। उनके सूखने से पहले ही ग्रामीण उन्हें देवताओं के चरणों में समर्पित करते हैं। ऊंचे बुग्यालों से लाए गए ब्रह्मकल समेत दूसरे फूलों को सोमेश्वर देवता को चढ़ाया जाता है। क्षेत्र के इष्ट देवता सोमेश्वर की पूजा पारंपरिक तरीके से की जाती है। इस पर्व में शामिल होने के लिए सभी शादीशुदा बेटियां मायके आती हैं और इष्ट देवता को चढ़ावा चढ़ाती हैं। सेलकू मेले में ग्रामीण पारंपरिक रासो तांदी का आयोजन करते हैं। इस दौरान इलाके के लोगों के लिए आराध्य देवता सोमेश्वर से सुख शांति की प्रार्थना की जाती है। ABP Ganga के लिए उत्तरकाशी से दिग्बीर विष्ट की रिपोर्ट।
उधर यमुना घाटी के सुनारा गांव में 3 साल बाद मां भगवती की देवडोली पहुंची तो ग्रामीण खुशी से फूले नहीं समाये। इस दौरान ग्रामीणों ने मां भगवती का आशीर्वाद लिया। पारंपरिक तरीके से मां की आराधना की गई। सुनारा गांव को मां भगवती का मायका कहा जाता है और मान्यता के मुताबिक मुराद पूरी होने पर देवी को सोना, चांदी, छत्र, घंटी, चांदी के सिक्के चढ़ाए जाते हैं। मां भद्रकाली नौगांव पुरोला विकासखंड के 12 गांव की इष्ट देवी हैं। उत्तराखंड में अब त्योहारों का सीजन शुरू हो गया है। पहाड़ पर नंदा सुनंदा महोत्सव की अलग बात है, जिसमें लोगों की काफी आस्था है। नैनीताल और रानीखेत में मां नंदा सुनंदा महोत्सव का की शुरुआत हो चुकी है और इस पर्व पर केले के वृक्ष की पूजा अर्चना की गई और फिर केले के पेड़ को शोभा यात्रा के साथ नंदा देवी मंदिर में लाया गया। इस उत्सव में केले के पेड़ का विशेष महत्व होता है। केले से ही नंदा सुनंदा की मूर्तियां बनाई जाती हैं। 14 सितंबर को मूर्तियों की स्थापना की जाएगी और 17 तारीख को शोभा यात्रा के साथ उत्सव का समापन होगा।
हम यहाँ केला लेने आए हैं। केला लेने का बड़ा भारी एक महात्मा होता है, क्योंकि इसी से ही मूर्ति का निर्माण होता है। और ये महोत्सव जो है आज से शुरू हो गया है। आज से मूर्ति निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 11, 12, 13 3 दिन मूर्ति निर्माण होगा। 14 को विधिवत ब्रह्म मुहूर्त में इसकी स्थापना की जाएगी।